Khesari lal yadav के फैंस के लिए एक साथ दो बड़ी बड़ी खुशखबरी आज सुनने को मिली है। पहली खुशखबरी तो ये कि जिस जोड़ी का वो लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं पिछले चार पांच महीने से लगातार सोशल मीडिया पर जिस जोड़ी के लिए कमेंट की जा रही थी, काजल राघवानी और खेसारी की जोड़ी फिर से फिल्मों में वापस आए, बड़े पर्दे पे एक साथ दिखे, वो सपना अब फिर से पूरा होने वाला है। लगभग ये बात पक्की है कि आगे दोनों एक फिल्म में साथ दिखने वाले हैं। और दूसरी बड़ी खबर ये है कि खेसारी की करियर की जो सबसे हिट फिल्म है Mehandi Laga Ke Rakhna, उस फ्रेंचाइज की जो अगली फिल्म आने वाली है वो फिर से अब खेसारी को मिल गई है। खेसारी Mehandi Laga Ke Rakhna 4 में काम करने वाले हैं और इसके लिए जो सारा बातचीत था, कैसे क्या करना है, सब कुछ फाइनल है। अब इस फिल्म के लिए साथ में काम करने के लिए खेसारी और काजल राघवानी ने आपस में बातचीत की थी। जो भी झगड़ा था, जो भी आपस में मनमुटाव था, जो भी कंट्रोवर्सी पिछले दिनों चली, उस सबको साइड में रखते हैं और एक साथ काम करते हैं, क्योंकि फैंस लगातार डिमांड कर रहे हैं। जो भी यूट्यूबर जाके उनसे इंटरव्यू लेते, जो भी मीडिया वाले उनसे जाके इंटरव्यू लेते, ये मांग रखते थे। इसके साथ साथ वो अपने जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे ये भी डिमांड देख रहे हैं और इसके लिए खेसारी और काजल राघवानी ने बाकायदा बातचीत की, उन्होंने प्रोड्यूसर डायरेक्टर से बातचीत की और अब इस फिल्म पे काम शुरू होने वाला है। और इसी फिल्म के बारे में विस्तार से हम वीडियो में आगे बात करेंगे कि क्या बातचीत हुई थी और इसके लिए कैसे प्लानिंग हुई है, कैसे इस फिल्म की शुरुआत जल्द हो सकती है, विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। सोशल मीडिया पर काजल राघवानी और खेसारी की जोड़ी को लेकर क्या चार्म है, इसको लेकर दर्शकों का कितना डिमांड है, ये किसी से छुपा नहीं है। अगर आप भोजपुरी में थोड़ी सी भी रुचि रखते हैं, खेसारी और काजल को देखते हैं तो उनके किसी भी पोस्ट हो, social media post, Instagram, Facebook, सब में जाइए, हमेशा ऐसे अच्छे मात्रा में, अच्छे परसेंटेज में कमेंट दिखते हैं जिसमें ये लिखा होता है कि आप काजल राघवानी के साथ काम कर लीजिए, अगर ये खेसारी का पोस्ट हो तो। वही आप काजल के पोस्ट पे जाइएगा तो वहां भी लिखा रहता है कि आप खेसारी भैया के साथ काम कीजिए, आप दोनों की जोड़ी हिट है, आप वापस आ जाइए। और ये लगभग सिलसिला पिछले चार पाँच महीनों की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। जब चर्चा में आया कि दोनों का जो झगड़ा था वो अब समाप्त हो जाएगा, दो से तीन साल का जो लंबा गैप था वो अब खत्म होगा, दोनों के बीच का मनमुटाव समाप्त हो जाएगा। और ऐसा हुआ भी। जून में जो एक अवार्ड फंक्शन होता है और इस अवार्ड फंक्शन में दोनों एक साथ दिखते हैं, बाकायदा कि दोनों एक साथ एंट्री करते हैं, जो दर्शकों के लिए अनएक्सपेक्टेड था। अचानक से दोनों साथ में दिखते हैं, दोनों रील बनाते हैं, रैंप वॉक करते हैं, एक दूसरे को किस करते हैं और ये वीडियोज एकदम सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। लोगों को लगा कि अब तो वापसी होनी पक्की है, लेकिन इसके बाद भी प्रोजेक्ट नहीं मिल रहा था। एक गाना आने वाला था, एक स्टेज शो साथ में होने वाला था, लेकिन वो भी किसी कारण से कैंसिल हो गया। दर्शकों का जो एक सपना था, मन में जो इच्छा थी कि दोनों फिर से साथ में दिखेंगे, क्योंकि इनकी जितनी हिट जोड़ी अभी तक खेसारी का ना किसी से बन पाया है और ना ही काजल का किसी दूसरे हीरो से बन पाया है।
और ये सपना अभी तक धरा का धरा रह गया था। लेकिन एक बड़ी खबर और सबसे बड़ी खुशखबरी है खेसारी के फैंस के लिए, काजल राघवानी के फैंस के लिए और साथ साथ दोनों के फैंस जो एक साथ दोनों को देखना चाहते हैं उन फैंस के लिए खुशखबरी है, क्योंकि पिछले दिनों काजल और खेसारी ने खुद से बातचीत की है। ये खुद डायरेक्टर और जो प्रोड्यूसर हैं उन्होंने बताया कि उन्होंने बातचीत की और आपस में तय किया कि हम लोग साथ जल्द ही एक फिल्म करते हैं, क्योंकि दर्शक लगातार ये डिमांड कर रहे हैं और दर्शक जैसा कि भोजपुरी के सारे हीरो कहते हैं कि दर्शक भगवान है, तो उनका डिमांड पूरा करना एकदम जरूरी है। अब इसके लिए डील कैसे फाइनल हुई, आपने देखा होगा कि Mehandi Laga Ke Rakhna जब आती है एकदम ब्लॉकबस्टर हिट होती है। एक एक गाना, कॉमेडी सीन, फिल्म की कहानी, एक्टिंग, हर चीज पे चर्चा हुई और शानदार फिल्म है भी। भोजपुरी की अगर 10 अच्छी फिल्मों की बात की जाए तो उसमें ये फिल्म जरूर शामिल होगी। लेकिन जो इसका अगला पार्ट होता है वो खेसारी से छिन जाता है। उसमें आ जाते हैं खेसारी के सबसे बड़े प्रतिद्वंदी, जिनसे खेसारी की बिल्कुल नहीं बनती है, प्रदीप पांडे चिंटू, और उनकी फिल्म हो जाती है Mehandi Laga Ke Rakhna 2। प्रोड्यूसर उसमें अनंजय रघुराज थे और डायरेक्टर थे जो मंजुल ठाकुर। अब पिछली फिल्म में रजनीश मिश्रा डायरेक्टर थे, इस बार वो डायरेक्टर नहीं थे, मंजुल ठाकुर डायरेक्टर बनते हैं और फिल्म किसी और के पास चली जाती है। लेकिन इसके बाद फिर जब Mehandi Laga Ke Rakhna 3 आई थी तब उसमें खेसारी की एंट्री हुई, क्योंकि रजनीश मिश्रा फिर से वापस आ गए थे डायरेक्टर के रूप में और इस बार ये फिल्म चली गई थी यशी फिल्म के पास। और शायद फिर से यही चीज़ अब अगली बार होने वाला है जो Mehandi Laga Ke Rakhna 4 आएगी, इसमें फिर से डायरेक्टर रजनीश मिश्रा ही हैं, प्रोड्यूसर होंगे अनंजय रघुराज, क्योंकि वो भी बातचीत करते हुए दिखे थे और शायद हो सकता है कि ये बैनर यशी फिल्म हो या किसी और हो। अब ये बात पता कैसे चली, तो ऋषभ एक ब्लॉग बनाते हैं जो खेसारी के बेटे हैं और उसमें दिखता है कि अनंजय रघुराज जो प्रोड्यूसर हैं, डायरेक्ट भी करते हैं, वो पवन की फिल्म डायरेक्ट कर चुके हैं। इसके अलावा रजनीश मिश्रा जो भोजपुरी के फाइनेस्ट डायरेक्टर में से एक है, म्यूजिक भी जबरदस्त बनाते हैं, निरहुआ रिक्शावाला की म्यूजिक एक एग्जाम्पल के रूप में है, मेहंदी लगा के रखना है एक एग्जाम्पल के रूप में है। ये लोग बैठे होते हैं और बातचीत चल रही थी फिल्म के ऊपर और यहीं पे पता चलता है कि ये सारी चीजें इसलिए पक रही थी, ये खिचड़ी इसलिए पक रही थी, खेसारी अपने घर पे इन दोनों को बुला के बातचीत इसलिए कर रहे थे क्योंकि इन दोनों की फिल्म आने वाली है और ये फिल्म यही है Mehandi Laga Ke Rakhna 4, जिसमें काजल राघवानी हीरोइन होंगी, खेसारी हीरो होंगे, डायरेक्टर रजनीश मिश्रा हैं और हो सकता है कि जो अनंजय रघुराज हों वो प्रोड्यूसर हों या प्रोजेक्ट मैनेजर, तमाम अलग अलग चीज़ों के काम वो करते रहते हैं, इस फिल्म से जुड़े रहते हैं, इस फिल्म के फ्रेंचाइज से जुड़े रहते हैं। और फिर से ये जो खेसारी के फैंस का, काजल राघवानी के फैंस का ये डिमांड था कि Mehandi Laga Ke Rakhna सीरीज की अगली फिल्म आए और साथ साथ दोनों की जोड़ी साथ में आए, तो ये सपना फिर से पूरा होने वाला है। जल्दी ही ये खुशखबरी मिलेंगी कि फिल्म की Shooting अब शुरू हो चुकी है। बाकी आप इससे कितने खुश हैं, अगर खेसारी के फैन है, काजल के फैन हैं, तो अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।